हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? मैं अंकिता, आपकी इंग्लिश एजुकेटर, स्वागत करती हूं आपका Magnet Brains Hindi पर, जो आपके लिए लेकर आता है high quality education with all the top courses, जैसे सीबीएसई बोर्ड है, यूपी, mb और बिहार बोर्ड्स, ये सभी हैं अवेलेबल क्लास सेवन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के लिए। यानी स्टूडेंट्स क्लास सेवन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के सभी स्टूडेंट्स के लिए सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी आपको उसके लिए कुछ भी पे नहीं करना है। इसके अलावा आपको ई नोट्स और ई बुक्स अगर चाहिए तो उनके लिए लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। अब इस इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बाद हम बढ़ते हैं आज के टॉपिक की ओर, जो कि है आपकी पोएम the trees का एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस। तो चलिए स्टूडेंट्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला एक्सट्रैक्ट है, the trees inside are moving out into the forest, the forest that was empty all these days, where no bird could sit, no insect hide, no bury, no sun bury its feet in shadow. The forest that was empty all these nights will be full of trees by morning. यानी ये जो एक्सट्रैक्ट है इसमें बेसिकली बात हो रही है कि किस तरीके से जो फॉरेस्ट से जो पेड़ पौधे हम काट के अपने घर पर लेकर आ गए हैं, सजावट के लिए लेकर आ गए हैं, अब वो धीरे धीरे बाहर निकलना चाह रहे हैं और वापस जो जंगल खाली हो चुके हैं, जहाँ पर जिन जंगलों में जहाँ पहले पेड़ पर टहनियों पर पक्षी बैठा करते थे, इंसेक्ट्स भी वहाँ छुपा करते थे, रहा करते थे, अब वो सब रहना एकदम बंद ही हो गया है और अब संभव ही नहीं है वो सब कर पाना। तो इसीलिए धीरे धीरे वापस ये फॉरेस्ट जो है क्या करने लगे हैं, बाहर निकलने लगे हैं, ताकि वापस घरों के बाहर निकलने लगे हैं, यानी ये पेड़ पौधे घरों के बाहर निकलने लगे हैं और वापस जंगलों की तरफ अपना रुख करने लगे हैं। इस पर जो क्वेश्चंस बने हैं स्टूडेंट्स वो हैं, What does the poet mean by empty forest? Why is it empty? मतलब empty या खाली हो जाने वाले जंगलों से क्या समझते हैं हम, और <coughs> मतलब पोएट के अनुसार उसका क्या मीनिंग है और क्यों वो खाली हो क्यों गए हैं। इसका ये मतलब है कि जितने भी पेड़ पौधे हैं हम लोग काट कर उन्हें घर ले आए हैं, तो कभी या तो पौधों के रूप में उन्हें घर लेकर आ गए हैं, या फर्नीचर के रूप में, या लकड़ियों से और जो भी सामान बनता है उनके रूप में हमने जंगल को खाली कर दिया और हम किसी ना किसी तरह अपने उपयोग में उन लकड़ियों को लेने लगे हैं। ये बेसिकली मतलब है। आइए देखते हैं इसका written explanation. Empty forest means forest with no trees and it is so because humans have destroyed the forest for building cities and other uses. यानी बहुत सारे ऐसे यूज़ हैं जिसकी वजह से या जिसके लिए जो है इसे जो फॉरेस्ट हैं खाली हो गए हैं, और बहुत सारे यूजेस हैं जिसकी वजह से हमने उन फॉरेस्ट को खाली किया है। अब ये यूजेस स्टूडेंट्स बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे फर्नीचर मैंने अभी आपको बताया, इसके अलावा लकड़ियों के लिए और भी जो भी सामान जिस भी वजह से यूज़ होता है, जैसे पेपर भी बनता है, और भी बहुत सारी चीज़ें जिसके अंदर लकड़ी का या वुड का किसी भी प्रकार से यूज़ होता है, जैसे स्टेशनरी भी बनाई जाती है, फॉर एग्जांपल <clears throat> जो पेंसिल होती है, पेंसिल लेड होती है, तो इन्हीं से बनाई जाती है। तो इसीलिए हमें ये जो इतने सारे यूजेस हैं जिससे जो लकड़ी से हमारी वो जो यूटिलाइजेशन जो हम कर रहे हैं लकड़ियों का, इसी की वजह से जंगल खाली होते जा रहे हैं। सेकेंड क्वेश्चन हमारा है, no sun bury its feet in the shadow, explain this line. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स, ये जो फ्रेज दिया गया है या सेंटेंस जो दिया गया है आपको पोएम से, no sun bury its feet in the shadow, इसका जो सीधा शाब्दिक अर्थ जो होगा वो होगा कि कोई भी सूरज जो है अपने कदम अब जो परछाई होती है या शैडो या छाया होती है, छाँव या परछाई, उसमें बेसिकली जो छाँव होती है ना उसे शेड कहा जाता है, छाँव को शेड कहा जाता है, ठीक है, S H A D E, ठीक है। तो ये किसी भी छाँव या किसी भी परछाई के अंदर अब कोई भी सूरज जो है अपने कदम नहीं गाड़ता। इसका क्या मतलब है? बेसिकली इसका अर्थ ये हुआ कि पहले जब पेड़ पौधे होते थे जंगलों में और जब सूरज उगता था या ढलता था, यानी जब तक सूरज की रोशनी गिर रही है इन पत्तियों के ऊपर, पेड़ों के ऊपर, तो इन पत्तियों पे, पेड़ों और टहनियों से छनती हुई वो धूप धरती या ज़मीन तक आती है। तो पत्तियों के कभी अलग-अलग तरीके की आकृतियाँ ज़मीन पे बनती है कि कभी पत्तियों की आकृति बन रही है, कभी टहनियों की आकृति बन रही है, कभी देखकर ऐसा लगता है कि पत्ती और टहनियाँ मिलजुल कर इस तरीके की भी आकृति बना लेते हैं, शेप बना लेते हैं कि मानो ऐसा लगता है कि कोई ह्यूमन बीइंग है या कोई एनिमल है, इस तरीके की हमें कई बार फील होता है, राइट। तो इसी तरीके से ये आ, इसका ये मतलब है कि चूँकि अब पे, पेड़ पौधे रहे ही नहीं हैं जंगलों में, लगभग ख़त्म से ही हो गए हैं, इसी वजह से क्या होने लगा है, ये आकृतियाँ अब नहीं बनती। मतलब अब जब सूरज आता है ना तो उसकी जो छनती हुई धूप आती थी वो धूप अब आकर टिकती नहीं है, बस वो तीखी धूप लगती है, छाँव तो हो ही नहीं पाती। तो स्टूडेंट्स, छाँव भी तभी बनती है जब वाकई में सूरज सर पे चढ़ा हो, तभी छाँव बन सकती है, वरना छाँव भी कैसे ही बनेगी, पेड़ अगर नहीं होंगे तो छाँव कैसे बनेगी, दोनों का ही होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन पेड़ अब रहे नहीं, वो छाँव, वो आकृति, परछाई की आकृति वो अब बनती ही नहीं है। बेसिकली यही इसके बताने का मतलब है। इसका रिटन एक्सप्लेनेशन देखते हैं कि since the forest were empty, sunlight could reach the ground directly and could ever hide under the shadows of the trees. पहले ऐसा लगता था जैसे ये जो सनरेज या सूरज की किरणें हैं ना, ऐसा लगता था ये किरणें इन पत्तियों और टहनियों के साथ छुपन छुपाई सी खेल रहे हैं। कहीं थोड़ी सी जगह पर सूरज की किरणें हैं, धूप सी आ रही है, फिर थोड़ी सी जगह हल्की हल्की पत्तियां हैं, इस तरीके से ऐसा महसूस होता था और बहुत सुंदर भी लगता था। लेकिन अब ये पेड़ पौधे हैं नहीं, पत्तियां हैं नहीं, धूप सीधी आती है एकदम, तो वो को, कुछ भी इस तरीके का कोई भी इमोशन ही नहीं क्रिएट कर पाती है जो इमोशन पहले कभी क्रिएट हो सकता था। I hope students ये दोनों ही क्वेश्चंस आपको इजीली समझ में आ गए हैं और दोनों ही आंसर्स आपको अच्छे से क्लियर हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which word in the stanza means unoccupied? Unoccupied का क्या मतलब होता है? ऐसी कोई जगह जिसे हमने अपने कब्ज़े में नहीं लिया है या जिसका यूटिलाइजेशन हम नहीं कर रहे, यानी उस पर किसी का भी इख्तियार ना हो। द वर्ड इज़ एम्प्टी यानी खाली, मतलब ऐसी कोई चीज़ के किसी भी तरीके से इस्तेमाल में नहीं है या किसी उस पर किसी का भी एक अधिकार नहीं है, तो अनऑक्यूपाइड। तो यहाँ द वर्ड इज़ एम्प्टी जिसका मीनिंग होता है अनऑक्यूपाइड। ये एक वोकेबुलरी का क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, इसे अच्छे से ध्यान रखिए क्योंकि आप हर बार एम्प्टी वर्ड भी यूज़ नहीं करके अगर अलग अलग शब्दों का यूज़ करें तो वो भी एक्सप्लेनेशन में बहुत कारगर होता है। You know, अगर हम अलग अलग शब्दों, जितना हमें, ऐसा नहीं है कि पूरा भंडार ही हमें एक बार में ही याद करना है, ऐसा नहीं, धीरे धीरे अच्छे से याद करिए, तसल्ली के साथ, आराम से हो जाएगा, डोंट वरी। लेकिन अगर अलग अलग वर्ड्स यूज़ करके अगर हमको एक्सप्लेनेशन करते हैं ना तो वो ज़्यादा मीनिंगफुल समझ आ, लगता है। ऐसा अदरवाइज़ एक एक वर्ड यूज़ करते हैं ना तो ऐसा लगता है जैसे रेपिटेशन हो रहा हो, बार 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 वही चीज़ कही जा रही है, है ना। तो वो उसको अवॉइड करने के लिए हमें अलग अलग वर्ड्स यूज़ अगर हम करें तो एक बहुत ही बढ़िया आंसर निकल कर आता है, राइट। चलिए फोर्थ क्वेश्चन है, how will the empty forest be full of trees by morning? यानी अगली सुबह तक जो जंगल है वो फिर से पेड़ों से कैसे भर जाएंगे। तो अगर आपको याद है, अगर आपने एक्सप्लेनेशन का वीडियो देखा है और अच्छे से समझ में आया है तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से जो पेड़ पौधे हैं वो घरों से बाहर निकलने के लिए मशक्क़त कर रहे हैं, इस तरीके से पनप रहे हैं मानो <clears throat> सारी दीवार, खिड़की, दरवाजे, छत को तोड़कर बाहर निकलना चाह रहे हैं। और उनकी ये उत्सुकता, आतुरता देखकर मानो ऐसा लग रहा है कि अगले सुबह तक सारे जंगल भर जाएंगे इन पेड़ों से और ये पेड़ ना वहाँ पहुँच ही जाएंगे, ऐसा महसूस हो रहा है। इसका रिटन एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं, आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। The poet imagines that the trees are moving to the empty forest to settle there forever. This will enable the <clears throat> the forest to be full of trees. इसका यही मतलब है स्टूडेंट्स कि जब पोएट इमेजिन कर रहा है, रिमेंबर लेटर लिख रहे हैं वो, राइट। द पोएट नाम क्या है? एड्रान रीच। तो she is a female poet और पोएटेस है बेसिकली, और uh, लिख रहे, जब ये लेटर लिख रही है तो उसके अंदर बाहर जाते हुए पेड़ों के बारे में कोई भी बात नहीं कर रही हैं, लेकिन एक इमेजिनेशन, एक ख्याल ज़रूर है कि ये जो ट्रीज़ जो बाहर जा रहे हैं एम्प्टी या खाली जंगलों की तरफ, वो वहाँ पर ही सेटल हो जाएंगे, क्योंकि जिस आतुरता से बाहर जाने की कोशिश कर रहे हैं ना, ये लग ही नहीं रहा कि ये यहाँ रहना चाहते हैं, बाहर ही जाना चाहते हैं। तो ऐसा लग रहा है मानो कि कल सुबह तक तो सारे के सारे जंगल फिर से इन पौधों से, पेड़ों से भर जाएंगे। तो ये बेसिकली इसको लिटरल सेंस में समझने की ज़रूरत नहीं है, इसको इस तरीके से समझें कि ये एक इमेजिनेशन का हिस्सा है कि जिस तरीके से पनप रहे हैं, इनको यहाँ तो जगह मिल नहीं रही, इस तरीके से जड़ें बढ़ रही हैं कि फर्श में, बरामदे में भी क्रैक्स आने लगे हैं, खिड़की दरवाजे भी अब धीरे धीरे टूटने लगे हैं। तो कई बार होता है ना कि हम हमारे ही घर में अगर इस तरीके का कोई पेड़ होता है जिस, जिसकी जड़ें इतनी ज़्यादा फैलने लगी कि घर के आंगन को ही और फर्श को, खिड़कियों को ऐसे नुकसान होने लगे, तो हम उनको उखाड़ कर फेंक देते हैं। ऐसा बहुत, ये बहुत कॉमनली होता है हर घर में जहाँ पर इस तरीके के पेड़ होते हैं, ठीक है। मतलब उससे हम हमारी दीवार तो नहीं तोड़ेंगे या फर्श तो हम नहीं तोड़ेंगे कि नहीं नहीं फर्श हटा दो पेड़ पनप रहा है, हम लोग ऐसा नहीं ही करते, वही तो बात है। तो इसीलिए ये पेड़ तो बढ़ेंगे ही, तो इनको देखकर ऐसा लग रहा है मानो इस तरीके से बढ़ रहे हैं कि अब तो जंगल जाके ही दम लेंगे। तो ये है इसका मतलब, राइट। I hope students आपके लिए अच्छे से क्लियर है। अगले अगले एक्सट्रैक्ट पर बढ़ते हैं। All night the roots worked to disengage themselves from the cracks in the veranda floor. The leaves strained towards the glass small twigs, stiff with exertion, long cramped boughs, shuffling under the roof like newly discharged patients, half dazed, moving to the clinic uh, doors. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि सारी रात जो जड़ें हैं वो काम करती हैं अपने आप को उस वरांडा से दूर करने के लिए, यानी जैसे पनपती हैं, बढ़ती हैं, तो जिस तरीके से बरामदे के जो फर्श में क्रैक्स से आने लग जाते हैं, तो उसको देखकर ऐसा लगता है मान लो वो जो रूट्स हैं, जो जड़ें हैं, अपने आप को उस जगह से, उस आंगन से एकदम अपने आप को उखाड़ लेना चाहती है। डिसएंगेज का मतलब यही है कि अपने आप को दूर कर लेना उससे, ठीक है। The leaves strain towards the glass, small twigs uh, stiff with exertion, long cramped boughs shuffling under the roof. इसका बेसिकली यही मतलब है कि पेड़ जिस तरीके से बढ़ रहा है तो उसकी टहनियाँ भी बढ़ रही हैं, पत्तियाँ भी बढ़ रही हैं। अब बढ़ तो वो अपनी ग्रोथ, जिस तरीके से उसकी ग्रोथ होनी चाहिए वो बढ़ तो रहा है, उसी स्पीड से बढ़ रहा है, वो कैसे रुक जाएगा। लेकिन पनपने के लिए उसे उतनी जगह नहीं मिल रही है, वो उतना फैल नहीं पा रहा है जितना उसे फैलने के लिए जगह होनी चाहिए और तो वो फैल जाए, लेकिन फैल नहीं पा रहा है। क्यों? क्योंकि रास्ते में क्या आ गई है, कुछ रुकावटें। और वो क्या क्या रुकावटें हैं, कभी छत आ गई, कभी कोई दीवार आ गई, कभी कोई खिड़की आ गई, कभी कोई दरवाज़ा आ गया। तो उनकी ग्रोथ नहीं रुक रही है, लेकिन उनका वो जो स्प्रेड होने वाला और जो फैलने वाला जो एक आ, है कि भाई फैल जाए, तो फैलने को उन्हें जगह नहीं मिल रही, वो जगह रुक गई है। तो वहीं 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 वो जो टहनियाँ हैं वो ऐसे घूमती सी जा रही हैं, क्रैम्प होती <clears throat> होती जा रही हैं और ऐसा लग रहा है मानो ये सब खिड़की दरवाजे और दीवारें और छत तोड़कर बाहर निकलना चाह रहे हैं। तो ये है इसका मतलब। और ये देखने में जैसे ही जब बाहर निकल जाती हैं तो ऐसा लगता है जैसे कोई डिस्चार्ज्ड पेशेंट्स हो, पेशेंट हो, यानी अभी अभी कोई मरीज़ जब हॉस्पिटल से छूट कर आया हो तो ऐसा लगता है कि बस कब वो इस हॉस्पिटल से बाहर निकल जाए, बिल्कुल ऐसी ही ये टहनियाँ लग रही हैं। इस पर जो क्वेश्चंस बनते हैं वो हैं, why do the roots work all night, यानी पूरी रात जो है वो रूट्स काम क्यों करती हैं। The roots work all night so that they can free themselves from the walls put around them by humans, यानी जो उसके इर्द गिर्द जितनी भी दीवारें हैं, बाउंड्रीज हैं या फर्श भी है, उससे छुटकारा पाने के लिए पूरी रात जो है रूट्स मेहनत कर रही हैं। तो बेसिकली यहाँ पर ये कि जो एक ग्रोथ होती है, वो जो ग्रोथ हो रही है पेड़ की, वो इस चीज़ से कंपेयर किया गया है कि अपने आप को दूर करना चाह रहे हैं वो इस घर से, इस चीज़ से कंपेयर किया गया है। आई होप स्टूडेंट्स ये क्लियर है आपको। सेकंड क्वेश्चन है, why do the twigs get stiff? Stiff क्यों हो गई हैं? क्योंकि उनको फैलने और प्रॉपर ग्रोथ के लिए उनके पास जगह है ही नहीं। The twigs get stiff due to the pressure they apply on the glasses. फैलने के लिए उनकी जगह है ही नहीं, तो क्या होता जा रहा है, और फैलना है और फैलना है, लेकिन उनकी स्पेस ही ख़त्म हो गई है, तो वहीं वहीं घूमती फिरती और ऐसे रहती हैं, तो एकदम स्टिफ हो जाती है, मतलब ऐसा लगता है कि अब कभी भी टूट ही जाएंगी। तो ये है इसके कहने का मतलब। नेक्स्ट, वो जो ग्लास की या कांच की जो खिड़कियां हैं ना, वो रुकावट बन गई हैं इनके आगे, इन्हें फैलने ही नहीं दे रही हैं। तो बेसिकली ये है इसके कहने का मतलब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which word mean to get free in the stanza, यानी फ्री होने का मतलब किस चीज़ का मतलब ये है, कौन सा वर्ड ये है जिसका अर्थ होता है टू गेट फ्री, यानी आज़ाद होने, होना किस से जताता है, तो डिसएंगेज, यानी अपने आप को किसी से दूर कर लेना। डिसएंगेज का मतलब यही होता है कि अपने आप को किसी चीज़ से दूर कर लेना, एकदम अलग कर लेना अपने आप को, और फिर फ्री एकदम हो जाना। तो ये अपने आप को, जो पेड़ की जड़ें हैं वो अपने आप को बरामदे से फ्री ही करवाना चाह रही थी ना, यानी to get free from the veranda of this house. ठीक है, आई होप स्टूडेंट्स आपको ये अच्छे से क्लियर है। ये वाला तो बहुत ही ईजी था। Which poetic device has been used in the last line of the passage, यानी ये जो पैसेज है इसकी जो लास्ट लाइन है उसमें कौन सी पोएटिक डिवाइस है, और वो है simile has been used here using like for comparison, यानी क्या कहाँ लाइक यूज किया गया है, डिस्चार्ज्ड पेशेंट्स, डिस्चार्ज्ड पेशेंट्स, यही वर्ड है ना, तो ये वर्ड क्या है, ये डिस्चार्ज्ड पेशेंट्स, इसके साथ ही तो कंपैरिजन हुआ है ना पेड़ों का, पत्तियों का, टहनियों का, और लाइक शब्द का यूज़ हुआ है। अगर लाइक शब्द का यूज़ नहीं हुआ होता तो हम मेटाफर लिखते हैं, लेकिन लाइक शब्द का यूज़ हुआ है इसलिए हम लिख रहे हैं सिमिली। आई होप स्टूडेंट्स अच्छे से क्लियर है। अगला स्टैंजा हमारा है, I sit inside, doors open to the veranda, writing long letters in which I scarcely mention the departure of the forest from the house. इसका मतलब ये है कि मैं जब अंदर, ये पोएट अपने बारे में बात कर रही हैं एड्रियान रीश, कि मैं जब अंदर बैठी थी तो the doors open to the veranda writing long letters in which I scarcely mentioned the departure of the forest from the house. यानी जब मैं वो लेटर्स लिख रही थी तो मैंने बहुत ही ना के बराबर इन पौधों के बारे में जिक्र किया अपने लेटर्स में। किन पौधों के बारे में? वही जो इस घर से निकलकर बाहर जंगलों की तरफ जा रहे हैं, इनके बारे में मैंने अपने लेटर्स के अंदर कोई भी जिक्र नहीं ही किया। क्वेश्चन है, find the word from the passage which means hardly. Hardly यानी मुश्किल से। तो इस पैसेज में इसका क्या वर्ड है, क्या स्कार्सली है? यस, स्कार्सली का मतलब यही होता है हार्डली, मुश्किल से या बहुत कम। इसमें बेरली ये शब्द भी हम यूज़ कर सकते हैं, barely, B A R E L Y, ठीक है। ये अच्छे से क्लियर है स्टूडेंट्स, ये बहुत ईजी है। Then what is she doing, वो क्या कर रही हैं? Writing letters. She was writing long letters, यानी बड़े बड़ी चिट्ठियाँ लिख रही हैं, कहीं ना कहीं अपनी बात ही उनमें लिख रही हैं। Where are the trees in the poem, poem में ट्रीज कहाँ हैं? स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपके ncert सॉल्यूशंस में भी, अ, मतलब think, thinking about the text जो है उसके अंदर भी ये क्वेश्चन आया है। आपका जब पोएम स्टार्ट होता है उसमें भी जो तीन क्वेश्चंस दिए गए हैं उनमें भी ये है, और एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस में भी ये है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेक श्योर आप अच्छे से इसको समझ लें। तो इसका आंसर है the trees are inside the house in the poem. ये बहुत ईजी आंसर है, ऐसा भी नहीं कि कोई बहुत मुश्किल है इसे समझना, लेकिन फिर भी कई बार क्या होता है, जब अभी तो क्या हम एक फ़्लो में पढ़ाई कर रहे हैं तो हमारे को मालूम है कि इसके बाद क्या आएगा, यानी अभी एम सी क्यूज़ हैं, कब एम सी क्यूज़ आने वाले हैं, कब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो वो एक सीक्वेंस हमारे दिमाग में सेट है, राइट। तो इस हिसाब से हम पढ़ाई करते हैं तो वो कहीं ना कहीं हमारे लिए बहुत ईजी हो जाता है। पर जब एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो हमसे स्पेसिफिक पूछ कर तो आता नहीं है कि अच्छा ये यहाँ से आया है वहाँ से आया है। तो जब हमसे ये पूछा जाता है where are the trees in the poem, तो अक्सर स्टूडेंट्स कह देते हैं कि trees are in the forest या trees are alongside the स्ट्रीट या रोड या इस तरीके से कई बार कुछ लिख देते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। इनफैक्ट यहाँ इसके साथ बहुत बार दूसरी पोम्स के साथ कंफ्यूज होकर भी हम अलग अलग चीज़ों का या जगहों का नाम लिख देते हैं, वो नहीं करना है। Although it's a very easy and simple question answer, लेकिन स्टिल कंफ्यूजन क्रिएट करने की पूरी क्षमता है इनके अंदर, तो प्लीज़ इन्हें एकदम इग्नोर नहीं करें बिल्कुल भी। तो जो the trees are inside the house in the poem. What do you mean by veranda? Veranda का मतलब क्या है? Veranda means a platform with an open front built on the ground floor of a home. यानी एक ओपन फ्रंट होता है आपके घर के सामने, आपके घर का ही एक एक्सटेंडेड या आगे बढ़ता हुआ एक हिस्सा होता है। इसको हिंदी में बेसिकली हम आंगन कहते हैं या बरामदा भी कहते हैं या कुछ लोग बरांडा भी कहते हैं। तो अलग-अलग नाम हैं, अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग नामों से बुलाया जाता है, लेकिन बेसिकली यही होता है। जैसे एक घर है, अगर मैं इसलिए ये बता रही हूँ, हो सकता है आप ये सोचें कि मैम ये तो बहुत ही आसान है, लेकिन बहुत सारी जगह हैं, बहुत सारे एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ ये नाम यूज़ नहीं होते हैं जो मैं बता रही हूँ, बरामदा, बरांडा या आंगन। तो चबूतरा भी एक शब्द है इसके लिए, चबूतरा बताने के लिए। तो you know ये इस तरीके से, अब मेरी ड्राइंग I don't know किस समझ में आ रही है या नहीं आ रही, तो इस तरीके से और भी जो आ, आगे एक एक्सटेंडेड पार्ट होता है ना, उसे ही कहा जाता है। ठीक है, अब मैंने किसी तरह कुछ थोड़ा सा कुछ बना लिया है, तो ये <laughs> यहाँ पर अक्सर लोग बैठकर चाय भी पीते हैं, चेयर्स पे बैठ के चाय भी पीते हैं, तो ये बहुत कॉमन सा है। अब मैम की जैसी ड्राइंग है, जैसे समझा सकती है, समझाने की कोशिश करती है, होपफुली आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला एक्सट्रैक्ट है, my head is full of whispers which tomorrow will be silent. Listen, the glass is breaking, the trees are stumbling forward into the night. Winds rush to meet them. The moon is broken like a mirror. Its pieces flash now in the crown of the tallest oak. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सट्रैक्ट है स्टूडेंट्स, और CBSE 2016 में इसमें से क्वेश्चंस, जो क्वेश्चंस अब मैं आपको करवाने वाली हूँ, वो पूरे के पूरे क्वेश्चंस जो हैं वो CBSE 2016 में भी आए थे। मेक श्योर आप इसे अच्छे से समझ लें। ऑलराइट, चलिए, इसमें यही है कि मेरे दिमाग में, मेरे सर में वही एक बात गूंज रही थी, कौन सी, कि ये जो पेड़ हैं ये अब बाहर निकलना चाहते हैं, ये जो टहनियाँ हैं, पत्तियाँ हैं, बाहर निकलना चाहती हैं। तो जब बाहर निकली तो क्या हुआ, ये जो चांद है उसके सामने आ गई, उनकी पर, उन टहनियों की परछाई चांद पर गिरी। तो जो चांद पहले एकदम क्लीन और फुल मून था, वो अब एक ब्रोकन मिरर यानी टूटे हुए कांच की जैसे लग रहा है, क्योंकि उस पर अब धारियाँ आ गई हैं, ठीक है। धारियाँ किस चीज़ की हैं? परछाई की। और परछाई किस चीज़ की है? उन टहनियों की जो पे, उन पेड़ों की टहनियों की जो बाहर निकल गए हैं, राइट। उसके बाद बताया है कि जैसे ही ये पेड़ बाहर निकल गए, इतनी ज़ोर से हवा चली, मानो लग रहा हो कि इन हवाओं को इंतज़ार है कि कब ये पेड़ बाहर निकले और कब हम इनका स्वागत करें। तो इतनी ज़ोर से ये बहने लगी कि एकदम इन पेड़, मानो लग रहा हो इन पेड़ों का स्वागत कर रही हूँ। और जो चाँद है वो पहले पीस ऑफ ब्रोकन मिरर की तरह लग रहा था और मानो ऐसा लग रहा है कि ये जो ओक ट्री है इसके ऊपर एक ताज की तरह सजा हुआ हो ये चाँद। तो ये बहुत ही एक सुंदर पिक्चराइजेशन किया गया है एड्रियान रीश की तरफ से। इस पे क्वेश्चंस जो बनते हैं वो हैं, why would the whispers be silent tomorrow? ये विस्पर्स साइलेंट क्यों हो जाएंगी? विस्पर का मतलब है फुसफुसाहट, है ना, जो गुपचुप ऐसे बात करते रहते हैं ना, फुसफुसा के बात करते रहते हैं। तो यहाँ पर उसके दिमाग में कौन सी बातें चल रही हैं लगातार? <clears throat> पोएट के दिमाग में बार बार लगातार बातें चल रही हैं कि ये बाहर निकलना चाह रहे हैं पेड़, ठीक है, लेकिन कल ये बात ख़त्म हो जाएंगी ना। क्यों? क्योंकि कल सुबह तक तो सारे के सारे पेड़ पौधे जंगलों में वापस मौजूद होंगे, वहाँ पर पहुँच जाएंगे। तो इनकी ये जो फुसफुसाहट है ना, जो आज़ाद करवाने वाली बात जो ये कह रहे हैं हर समय, वो भी बंद हो जाएंगी। So the whispers will be silent because the trees will move outside to the forest, यानी जंगलों की तरफ, फॉरेस्ट की तरफ ये जितने भी पेड़ हैं वो चले जाएंगे। तो इन पेड़ों के द्वारा जो बात बातें कही जा रही हैं, फुसफुसा के जो बात कही जा रही है, वो भी एकदम ख़त्म हो जाएगी, साइलेंट साइलेंस हो जाएगा। मतलब मेरे दिमाग में अब बार बार नहीं चलेगी कि अरे ये कुछ कह रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, why are the trees stumbling? Stumble का बेसिकली मतलब होता है लड़खड़ा जाना। कई बार हम चलते चलते कोई पैरों के आगे कोई चीज़ आ जाती है या हमारा पे जो पैर है कहीं अटक जाता है तो हम लड़खड़ा जाते हैं ना गिरते गिरते। तो why are the trees stumbling, किस तरीके से ट्रीज इस तरीके से कैसे लड़खड़ा रहे हैं? The trees are stumbling because they hurry to move outside after breaking the glass. मतलब उन्होंने जैसे ही ग्लास तोड़ा तो ऐसे तोड़ते ही एकदम इस तरीके से, क्योंकि सारी जो टहनियाँ हैं पत्तियाँ हैं मुड़ी तुड़ी हैं, तो एकदम अचानक से जैसे ही खिड़की दरवाजे टूटे और बाहर निकली तो ऐसा लग रहा मान लो गिरते गिरते बची हैं, क्योंकि वो स्टेबल नहीं हो पाई, अचानक से अपना जो बैलेंस है वो नहीं बना पाई और इस तरीके से ऐसे लहरा रही थी कि मानो ऐसा लग रहा हो कि लड़खड़ा रही हूँ, और इसीलिए एक डिस्चार्ज्ड पेशेंट्स की पेशेंट की तरह भी नज़र आ रही थी। I hope students आपको ये अच्छे से समझ में आ गया हो कि किस तरीके से वुमेन के साथ तो ट्रीज़ को कंपेयर किया ही है, इंसानों की भी किस किस तरीके की जो खूबियां हैं या क्वालिटीज़ हैं वो इस ट्रीज ट्री की टहनियों में, पत्तियों के अंदर डाली गई है, कंपेयर किया गया है उससे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which word in the stanza means the same as quiet? देखिए अब यहाँ पर एक चीज़ और समझते हैं।
Q U I E T, यानी ये वर्ड है जिसका मतलब क्या होता है, चुप होना। जैसे हम क्लास में बहुत बात कर रहे होते हैं तो टीचर बोलती है ना बी क्वाइट, यानी चुप हो जाओ। तो चुप रहना या चुप करवाना, तो चुप का मतलब होता है क्वाइट। शांति का भी मतलब होता है कि आ, बहुत ज़्यादा क्वाइटनेस है। तो शांति का मतलब ये होता है ना कि एकदम चुपचाप और सन्नाटा सा जब हो जाता है तो उसे भी क्वाइट ही कहा जाता है। इसके अलावा इसी से मिलता जुलता स्टूडेंट्स एक और शब्द है जिसको सीख लीजिए, इसे कहते हैं Q U I T E. तो इसमें तो ये, ये आई है, ओके, तो ये तो होता है क्वाइट और ये होता है क्वाइट, ठीक है। तो क्वाइट का मतलब तो चुप वाला मतलब होता है और क्वाइट का मतलब क्या होता है, हम कई बार सेम में कन, हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो क्वाइट का मतलब होता है थोड़ा सा, कि she was quite upset, वो थोड़ी सी दुखी थी, ठीक है। She was quite up, वो ऐसा नहीं होगा she was little upset बोलते हैं, लेकिन क्वाइट बोलना मोस्ट अप्रोप्रिएट है। And you are looking quite happy today, आप काफ़ी खुश लग रहे हैं, ठीक है। तो ये एक तरीके से थोड़ा सा या काफ़ी एक ना हद, एक लिमिटेड चीज़ को दर्शाने के लिए कि हाँ आप काफ़ी खुश लग रहे हैं, you are looking quite good, आप काफ़ी खुश लग, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, you are looking quite good, ठीक है। तो ठीक है, uh, इसका ये मतलब होता है कि uh, काफ़ी भी बोल सकते हैं या थोड़ा बहुत, राइट। ये मतलब होता है क्वाइट का, और क्वाइट का मतलब होता है चुप, यानी be quiet, maintain silence in the class. Hopefully students आपको ये इन्फॉर्मेशन भी अच्छे से समझ में आई है, क्लियर हो गई है। इसका मीनिंग देख लेते हैं। The word is silent. Silent का यही मतलब है ना कि जब ये बाहर चले जाएंगे, सब जंगलों में पहुंच जाएंगे, जब ये सारे के सारे पेड़ पौधे, तब ये जो विस्पर जो हो रही है ना, वो मेरे दिमाग में जो विस्पर्स चल रही हैं वो साइलेंट हो जाएंगी। यही वर्ड यूज़ किया गया है और क्वाइट का मतलब यही होता है। I hope students ये अच्छे से क्लियर है आपको। Next question, which poetic device has been used in the sixth line of the stanza? यानी इस स्टेंजा की जो सिक्स लाइन है उसमें कौन सी पोएटिक डिवाइस यूज़ की गई है, और वो भी है simile has been used using like for comparison. फिर से लाइक शब्द का यूज़ हुआ है और कंपेयर किसे किया जा रहा है, मून को कंपेयर किया जा रहा है, और किससे किया जा रहा है, ब्रोकन मिरर से। किसे किया जा रहा है, ब्रोकन मिरर से, ठीक है। तो ये भी एक कंपैरिजन है। अगर यहाँ पर इस पूरे सेंटेंस में लाइक का शब्द यूज़ नहीं होता तो हम सिमिली की जगह स्टूडेंट्स क्या लिखते, हम लिखते वहाँ मेटाफर। दूसरा, ये मत सोचना है कि मैम यहाँ पर तो इमेजरी भी है, ये भी है, वो भी है, नो, यहाँ पूछा गया है आपसे स्पेसिफिकली सिक्स्थ लाइन, तो एकमात्र उस लाइन में क्या कंपैरिजन हो रहा है, जो इमेजरी हो रही है वो एकमात्र सिक्स्थ लाइन में नहीं हो रही है। पूरे स्टेंजा को जब एक बार में पढ़ते हैं तब पूरे स्टेंजा का पढ़कर एक इमेज क्रिएट होती है, है ना। तो स्टूडेंट्स ये समझना ज़रूरी है कि ऐसा नहीं आधी अधूरी इमेजरी क्रिएट हो गई, अगर एक शब्द में भी पूरी इमेजरी क्रिएट हो जाती है तो सही है, एक पूरे लाइन में पूरी इमेजरी क्रिएट हो जाती है तो सही है, लेकिन इस केस में पूरे स्टेंजा में एक इमेजरी क्रिएट हो रही है, एक शब्द या एक लाइन में पूरी तरीके से क्रिएट नहीं हो रही है। तो पूरे स्टेंजा में एक अगर क्रिएट हो रही है तो हमसे तो पूछा गया है सिर्फ सिक्स्थ लाइन का, इसलिए हम नहीं उसके अंदर इमेजरी का नाम लेंगे, ठीक है। आई होप आपको ये अच्छे से क्लियर हो चुका है। तो स्टूडेंट्स यही था हमारे एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस, जो कि जो लास्ट था वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। CBSE 2016 में भी वो सभी क्वेश्चंस आए थे। मेक श्योर आप इन्हें अच्छे से समझ लें, और अगर किसी भी तरीके का कोई डाउट है तो हर बार की तरह आप इस बार भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। I will be happy to help you out. अब आखिर में आपको इस वीडियो को लाइक तो करना ही है, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना है, और अगर Magnet Brains Hindi को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इसे सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये आपके लिए लेकर आता है high quality education with all these top courses from class 7 to class 12 absolutely free of cost. यानी इसके लिए आपको कुछ भी पे नहीं करना है स्टूडेंट्स। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, इसका एडवांटेज ज़रूर से ज़रूर उठाइए। इसके अलावा ई बुक्स और ई नोट्स के लिए आपको लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिए गए हैं, आप उन्हें प्लीज़ वहाँ चेक कीजिए ताकि आपको सारी डिटेल्स उनसे रिलेटेड मिल जाएं। इसके अलावा www.magnetbrains.com पर भी आप विजिट कर सकते हैं, जहां हमारे सभी, अ, वीडियोस जो हैं वो अवेलेबल हैं। चैनल से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट्स के लिए आप हमें फॉलो कीजिए इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक और ट्विटर पे। और स्टूडेंट्स अपना ध्यान रखिए, अपनी तैयारी मेरे साथ पक्की रखिए। Take care, see you soon and thank you so much.